निशिकांत जी, एक तो ये जो आपने कहा कि लापरवाही जिसकी है, ये तो इस पर तो बड़ी सख्त जिम्मेदारी जो है वो तय करनी चाहिए और उसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन में देरी जिस जिसकी वजह से हुई उन पर भी ज़रूर एक्शन होना चाहिए। पर थोड़ा सा रेस्क्यू ऑपरेशन के बारे में आपसे पूछना चाहता हूँ। ये जो दो कैजुअलिटीज़ हुई हैं, एक तो बहुत ही दर्दनाक हमने देखा रेस्क्यू के दौरान जो है छियालीस में से एक जो उनको बचाया जा रहा था तो शायद रस्सी टूट गई। दो ये जो कैजुअलिटीज़ हुई, अगर आप इनके बारे में बता सकें, क्या हालात थे वहाँ उस वक्त?
देखिए, मैं दस तारीख को जब शाम आठ बजे वहाँ पहुँचा तो आठ बजे से लेके अभी तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो ये ऑपरेशन पूरा होने तक लगभग लगभग मैं त्रिकुट पे ही था। मतलब वहीं मैं खाट लगा के बैठ गया, तो इसीलिए जो कुछ भी हुआ वो मेरे सामने सब कुछ हुआ। मतलब कोई भी ऐसी घटना वहाँ की नहीं है, छोटी से छोटी घटना जो मेरे सामने नहीं हुई। मैं दुर्भाग्यपूर्ण कहूँगा कि वो तो पहुँच गया था बेचारा, जो कल कैजुअल्टी हुई, यदि आपने विजुअल पे भी देखा होगा तो वो पहुँच गया था। मुझे लगता है कि पसीना के कारण जो है वो खिंचा नहीं पाया, मुझे एक अंदाज़ा लगता है कि शायद यही हुआ होगा।
मतलब वो हेलीकॉप्टर तक तो पहुंच गए थे।
और आज जो दूसरी घटना हुई, आप हेलीकॉप्टर तो पकड़ लिया था उसने, पहुंच नहीं गए थे, उसका जो नीचे डंडा है वो पकड़ लिया था उसने। तो मुझे लगता है कि ऊपर खींचने में वो पसीना के कारण थोड़ा सा परेशानी हो गया और डेथ हो गई। मतलब इससे ज़्यादा दुख भरी घटना कुछ नहीं हो सकती। और आज जो महिला है, अब आप समझिए कि रेस्क्यू ऑपरेशन इतना टफ था कि छः छः जो है उसमें तार गए हुए थे, उस तार के बीच के अंदर जाना था और विंड वहाँ बहुत जोर है, हवा काफ़ी है। तो आज ये महिला वाला जो घटना हुआ वो भी यही हुआ कि वो लेके गए और महिला को जो है जैसे ही खींच के जाने लगे तो वो तार जो है फंस गया, तार फंस गया। तो वही मैंने कहा ना कि जो जांबाज जवान थे गरुड़ के, इंडियन एयरफोर्स के, वो बेचारा सीधा कूद गया और तार जो है छुड़ाने की कोशिश करने लगा। जब तार छूटा नहीं तो आप ये समझिए कि यदि ये वायर नहीं गिरता तो आज हेलीकॉप्टर ही पूरा गिर जाना था, और हेलीकॉप्टर यदि गिरता तो उसके साथ आप समझिए कि दो और जान जो है जाने वाली थी। तो फाइनली ये तार टूट गया भगवान के आशीर्वाद से। आप समझिए कि एक और बड़ी कैजुअल्टी, एक पूरा हम जांबाज जवान जो है पूरा का पूरा एयरफोर्स का भी खो देते। ये इतना टफ रेस्क्यू ऑपरेशन था, लेकिन जो कुछ भी काम किया, मैं दोबारा फिर आपको कहूँगा कि इंडियन एयरफोर्स, सेना, एनडीआरएफ और आईटीबीपी के इस तरह के जवान जिस देश के पास हों, वो चाहे आंतरिक शक्ति हो चाहे बाह्य शक्ति हो, भारत के लोगों को कभी परेशान नहीं कर सकती। वो सारे लोग सुरक्षित हैं और आज यही ऑपरेशन ने दिखाया। और मैं माननीय प्रधानमंत्री जी के प्रति और गृह मंत्री जी के प्रति मेरे मन में कोई शब्द नहीं है। कल भी प्रधानमंत्री जी इसको पूरा मॉनिटर कर रहे थे, गृह मंत्री जी तो लगातार मेरे टच में थे, कल सुबह भी उन्होंने फ़ोन किया था, आज भी उनसे बात हुई। तो यदि वो नहीं रहते तो शायद हम ये छियालीस जान नहीं बचा पाते। लेकिन यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं, मैं एक और अलग चीज़ आपको कहना चाहता हूँ।
अंत में जी।
कि परसों का जो ऑपरेशन था उसको स्थानीय लोगों ने किया, बारह लोगों को बचाया जिसमें एक कैजुअल्टी हो गई थी। कल भी इंडियन एयरफोर्स के अलावा 36 लोगों को इंडियन एयरफोर्स ने बचाया और एक कैजुअल्टी हो गई, लेकिन 11 लोगों को कल भी स्थानीय लोगों ने बचाया और उसमें एक पन्ना लाल है, पन्ना लाल की, उपेंद्र की और विजय की तिकड़ी है, लेकिन इसमें पन्ना लाल काफ़ी हिम्मती और साहसी है। उसने जो अदम्य साहस का परिचय दिया है इस देश में, माननीय प्रधानमंत्री जी जो करते हैं उसको उनने उसने रिवार्ड के लिए दिया, ना अवार्ड के लिए दिया, ना पैसा के लिए दिया, उसने जो जान बचाने के लिए मिसाल कायम किया है, मेरे पास उसके लिए भी कोई शब्द।
निशिकांत जी, मैंने ये पढ़ा इसके बारे में और मैं समझ नहीं पा रहा था क्योंकि ये ट्रॉलीज जो है ये तो बहुत ऊंचाई पर, हाइट पर फंसी हुई थी, तो जो लोकल लोग थे वो कैसे मदद कर रहे थे?
देखिए, लोकल लोग उस टेरेन को जानते हैं कि हवा की दिशा कैसे है और उस हवा की दिशा में किस आधार पर उनको आगे चढ़ना है। और ये जान जोखिम में, जैसे मैंने आपको कहा ना कि जो पन्ना लाल सरीखे लोग हैं, पन्ना लाल और उसके पीछे जो उपेंद्र और विजय जैसे लोग हैं और भी दो तीन लोग हैं, इन लोगों ने अपने जान की परवाह नहीं की। उनको लगता था कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा कि हमारी डेथ हो जाएगी या मेरा कुछ हो जाएगा, लेकिन मैं इन लोगों को नीचे सकुशल पहुंचा लू जाऊंगा। तो 12 आदमी को उन्होंने 10 तारीख को और कल एनडीआरएफ और आईटीबीपी के जवानों की मदद से, क्योंकि वो पूरे रोपवे के नीचे उन्होंने एक बड़ा श्रृंखला बना रखा था, वो लोग दो दो मिनट में, जैसे कल कैजुअल्टी हुई जहां की आप समझिए 840 फीट गड्ढे में चला गया आदमी, आपने यदि कोई संवाददाता होगा तो आप किसी से पूछेंगे तो 10-12 मिनट के अंदर जो है एनडीआरएफ और आईटीबीपी की टीम उसको जो है एम्बुलेंस में बैठा चुकी थी। आज भी जो ये महिला गिरी 5 से 7 मिनट के अंदर ये एम्बुलेंस में थी। तो आप समझ सकते हैं कि इन लोगों ने मिलकर बड़ा ऑपरेशन किया और स्थानीय लोगों को, यदि प्रशासन, मैं तीसरी बात आपको नहीं बताना चाहता था कि जब मैंने बताया कि जिलाधिकारी को इस तरह की घटना हुई तो लोकल लोग तब तक रेस्क्यू कर रहे थे पन्ना लाल के साथ। इस डीसी ने आकर क्या किया कि उन सबों को सबसे पहले भगाने का काम किया, नहीं तो कम से कम 12-13 लोग तो उस वक्त भी निकल जाते। मतलब परसों मैं आपको बताऊं हमारे पास फिर हार्डली 35 से 36 लोग बचते।
हम्म।
तो ये तीसरी घटना है जो कि यहाँ के जिला उपायुक्त ने की और सारा का सारा
नहीं, ये आप ये ये प्रेस में रिपोर्ट हुआ है निशिकांत जी कि लोकल लोगों की मदद अगर जल्दी ले ले गई ले ली गई होती तो रेस्क्यू ऑपरेशन जल्दी खत्म हो जाता।
निश्चित तौर पर हो जाता, लेकिन यहाँ के जिला उपायुक्त ने उनको नहीं होने दिया। जब मैं 8 बजे पहुंचा तब मैं स्थानीय लोगों को बुलाया, पानी चाय की व्यवस्था नहीं होने हो पा रही थी। मैं आपको बताऊं कि जो 48 लोग फंसे हुए थे, मैं रेस्क्यू केबिन से जाना चाहता था। मैंने कहा डीसी को कि यदि आप जाना चाहते हो आप चले जाओ, एसपी साहब जाना चाहते हैं आप चले जाओ, यदि आप दोनों को जान का डर है तो मैं चला जाऊंगा। केवल जो 48 लोग फंसे हुए हैं उनको मुझे केवल बताना था कि भैया मैं डीसी यहाँ का हूँ, मैं एसपी यहाँ का हूँ, मैं सांसद यहाँ का हूँ, आप लोग सुरक्षित हो, हम आपको बचाने के लिए हेलीकॉप्टर ला रहे हैं, आर्मी ला रहे हैं, सेना ला रहे हैं, जिससे कि 48 लोग बचे। तो उसके लिए भी आपने देखा कि कितना झगड़ा झंझट हुआ कि मैं मजिस्ट्रेट हूँ, मैं 144 लागू कर दूंगा, मैं अरेस्ट कर दूंगा।
तो केवल आप समझिए जान बचाना उद्देश्य नहीं था, उद्देश्य केवल जो है वो भ्रष्टाचार करना है। और ये पूरी सरकार जिस तरह से आखंठ डूबी हुई है, ये साहबगंज के बाद जो ये दूसरी दुर्घटना है, ये निर्णय करने का सवाल है कि ये सरकार कैसे चल रही है।
जी। निशिकांत जी, मैं बहुत धन्यवाद देता हूं आपको जो रोल आपने अदा किया और जनप्रतिनिधियों की तत्परता और उनके संवेदनशीलता का ये एक उदाहरण है जो आपने प्रस्तुत किया। बहुत धन्यवाद देता हूं आपको।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।